दोस्तों, ये बात है इकतीस मार्च 2023 के, जब आईपीएल 2023 का पहला मैच गुजरात और चेन्नई टीम के बीच अहमदाबाद में खेला गया। उसी टी ट्वेंटी मैच में टॉस से पहले दोस्तों मैंने आपको telegram channel में इंफॉर्मेशन दी थी, अगर दोस्तों आप लोग इस मैच में फैंटेसी में अपने कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करते हो तो मैं आप सबको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैच में विन करा सकता हूं। अब दोस्तों कुछ लोगों ने सोचा कि यार इसके पास ऐसी कौन सी जादुई शक्ति है कि अगर हम कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर लें तो हमें हंड्रेड परसेंट विन करा सकता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा कि अगर आपने मेरी बात मान के उस मैच में कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लिया होता तो कैसे आप लोग भी मेरे जैसा हंड्रेड परसेंट विन कर सकते थे। साथ ही में दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि भाई आईपीएल 2023 के मैच नंबर तीन में जब लखनऊ और दिल्ली का टीम इस मैच को खेलने लखनऊ के इस वेन्यू में एक दूसरे के आमने सामने होंगी तो इस मैच में पिच कैसे बिहेव करेगा। साथ ही में दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि भाई आईपीएल टी ट्वेंटी लीग के मैच नंबर तीन में कौन कौन से खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग आईपीएल टी ट्वेंटी लीग के मैच नंबर तीन में अपने शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना ढेर सारा पैसा विन करना चाहते हैं तो बस आज इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। और साथ ही मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर दोस्तों आज आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए या फिर वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिले तो यार जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक करोगे मुझे मिलेगा आपका प्यार और सपोर्ट, जिसके चलते इस तरह के शानदार कंटेंट मैं रोजाना बना पाऊंगा। तो दोस्तों क्या आपको याद है इकतीस मार्च 2023 को जब गुजरात चेन्नई टीम के बीच आईपीएल का पहला मैच होना था तो टॉस से पहले मैंने आप सबको टेलीग्राम में बोला था अगर भाई आप लोग अभी Rario पे अपने कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हैं तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ इस मैच में विन करेंगे। अब इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरे प्रूफ के साथ बताऊंगा, अगर दोस्तों आपने मेरी बात मान के Rario पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन किया होता तो कैसे आप लोग हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ विन कर सकते थे। तो दोस्तों देखिए Rario एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको तीन खिलाड़ियों की अपनी फैंटेसी टीम बनानी है। फिलहाल Rario पे सिचुएशन ये है कि यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट है वो कम है और टोटल नंबर ऑफ जो विनर है वो काफी ज्यादा है, इसलिए दोस्तों आपके हंड्रेड परसेंट विन करने के चांस इस प्लेटफॉर्म पे काफी इंक्रीज हो जाते हैं। एग्जांपल के तौर पे लीजिए लखनऊ दिल्ली टीम का ये मैच, इस मैच में दोस्तों अगर आपके पास ब्लैक कार्ड है तो आपको यहाँ पे फ्री एंट्री मिल जाएगी आठ लाख रुपए वाली ग्रैंड लीग में, जहां पे दोस्तों अगर आपका रैंक एक आया तो आपको एक लाख रुपए मिल जाएंगे। अगर दोस्तों यहाँ पे कॉम्पिटिशन की बात की जाए तो फिलहाल अभी तक दो सौ सत्तर लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है और मैं आपको बता रहा हूं कि मैच स्टार्ट होने तक इस मैच के अंदर मैक्स टू मैक्स सिर्फ चार सौ लोग ही पार्टिसिपेट कर पाएंगे, उससे ज्यादा लोग पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। अब दोस्तों देखिए इस कॉन्टेस्ट के अंदर सिर्फ चार सौ लोगों ने पार्टिसिपेट किया, आपका रैंक एक आया तो आप एक लाख रुपए विन कर सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर आपने सिर्फ इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर लिया और आपकी टीम सबसे खराब परफॉर्मेंस करती है तब भी आप कम से कम आठ सौ रुपए विन कर सकते हैं। ठीक है, तो अब दोस्तों आप लोग देखिए आईपीएल के पहले ही मैच में मैंने इस प्लेटफॉर्म पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन किया, उसी मैच में मैंने नौ सौ रुपए रियल कैश और एक सौ अस्सी रुपए यहाँ पे Rario कैश विन किया। अब दोस्तों मेरी टीम ने Rario पे उस दिन सबसे खराब परफॉर्मेंस की थी, क्योंकि मैंने अपनी फैंटेसी टीम बनाई तो मेरी फैंटेसी टीम में मिलर, राशिद खान और ड्वेन कॉनवे था। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं डेविड मिलर तो उस मैच में खेला ही नहीं और राशिद खान ने उस मैच में शानदार गेंदबाजी कर दो बल्लेबाजों का आउट किया और ड्वेन कॉनवे का बल्ला नहीं चला।
उसके बावजूद दोस्तों इसी टी ट्वेंटी मैच में मैं आठ सौ रुपए विन करने में कामयाब रहा था। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ आया। अगर आप Rario पे खेलते हैं तो टोटल नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट यहाँ पे कम है और टोटल नंबर ऑफ विनर ज्यादा है, तो हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक आपके विन करने के जो चांस इंक्रीज हो जाएंगे। और साथ ही में दोस्तों एक बात बता दूं, अगर आप लोग वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के थ्रू इस ऐप को डाउनलोड करते हैं, साइन अप करते हैं, तो आपको सोलह सौ रुपए का साइन अप बोनस मिलेगा, जिसको दोस्तों आप हंड्रेड परसेंट तक भी यूज कर सकते हैं। इसी तरह दोस्तों अगर आप लोग ग्रैंड लीग खेलते हैं और ग्रैंड लीग को खेलेंगे Real11 प्लेटफॉर्म पे, तो यहां भी दोस्तों आप लोग हंड्रेड परसेंट विन कर सकते हैं। देखिए मैं आपको थोड़ी सी बात समझा दूं, यहाँ पे पच्चीस रुपए की ग्रैंड लीग है, जिसमें अगर आप लोग रैंक वन पे आए तो आपको एक लाख रुपए का प्राइस मनी मिल जाएगा। अगर दोस्तों मैं बात करूं, अगर आप बीस हजार अस्सी रैंक पे आए तो आपको पच्चीस रुपए की आपकी एंट्री फीस वापस मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों इस लीग के अंदर कुल लगभग मान के चलिए चालीस हजार लोग पार्टिसिपेट करेंगे। अगर दोस्तों आपकी रैंक सबसे आखिर में आती है तब भी आपको अगले मैच में जब ग्रैंड लीग में पार्टिसिपेट करेंगे तो आपकी एंट्री फीस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएंगे। जो दोस्तों रियलिटी में रियलिटी की रियलिटी आपको बता रहा हूं, तो आप भी Real11 ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। साथ ही में दोस्तों इस प्लेटफॉर्म के ऊपर इस बात का ध्यान रखें कि अगर आप लोग खेलते हैं तो यहाँ पे ओपिनियन का भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। मतलब कि अगर आप लोग अपने ओपिनियन पे दोस्तों यहाँ पे ट्रेड करते हैं तो वहां से पैसा कमा सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये टी ट्वेंटी मैच लखनऊ और दिल्ली टीम के बीच है। अब दोस्तों आप लोग अपना ओपिनियन देंगे भाई इस मैच को लखनऊ का टीम विन कर सकती है, और दोस्तों लखनऊ की टीम ने अगर इस मैच को विन कर लिया तो वहां से भी आपके पैसे कमाने के चांस बन सकते हैं। इसका भी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, दोनों ऐप को जरूर से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और अब दोस्तों हम बात करेंगे इस वेन्यू के पिच बिहेवियर के बारे में। तो दोस्तों देखिए अगर हम बात करें इस वेन्यू पे रिसेंटली खेले गए टी ट्वेंटी मैचेस की, तो यार इस वेन्यू पे रन स्कोर करना काफी मुश्किल काम रहा है। मतलब कि बल्लेबाज रन स्कोर करने के लिए इस वेन्यू पे स्ट्रगल करते हुए रिसेंट टाइम में अपने को नजर आए हैं। अगर दोस्तों मैं बात करूं इस वेन्यू पे आखिरी बार खेले गए टी ट्वेंटी मैच की, जो कि उनतीस जनवरी दो हजार तेईस को न्यूजीलैंड टीम इंडिया के बीच था। ध्यान से देखिए इसी टी ट्वेंटी मैच में न्यूजीलैंड का टीम बीस ओवर में पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे सिर्फ निन्यानवे का टारगेट सेट कर पाया। अब इस मैच को टीम इंडिया ने जीता तो था, लेकिन दोस्तों आप देखिए टीम इंडिया को टारगेट चेस करने के लिए उन्नीस ओवर बल्लेबाजी करने की जरूरत पड़ गई। इस मैच में तेज गेंदबाजों ने तीन तो स्पिन ने छह विकेट चटकाए। इसके अलावा दोस्तों इससे पहले अक्टूबर दो हजार बाईस में इसी वेन्यू पे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के मैचेस खेले गए और उन मैचेस के अंदर भी जो टीम बल्लेबाजी करी थी उनके बल्लेबाज यहाँ पे रन करने को स्ट्रगल करते हुए नजर आए थे। अब दोस्तों ये वेन्यू पे अक्टूबर दो हजार बाईस में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के कुल चौदह टी ट्वेंटी मैच हुए। अगर मैं उन चौदह टी ट्वेंटी मैचेस को ध्यान से देखता हूं तो मुझे पता चलता है इस वेन्यू पे जो हाईएस्ट स्कोर था वो था वन एटी एट, जो दोस्तों बनाया था झारखंड की टीम ने उड़ीसा टीम के सामने। और दोस्तों आप लोग जानते हैं जो उड़ीसा की टीम वो काफी कमजोर है कंपैरिजन में झारखंड के, तो झारखंड की टीम इतना स्कोर बना सकती है। यानी कि जो पिछले चौदह सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के मैचेस इस वेन्यू में खेले गए, हमें एक भी मैच ऐसा देखने को नहीं मिला जब किसी टीम ने बल्लेबाजी करते हुए दो सौ प्लस का टारगेट सेट किया हो। इवन दोस्तों बाईस अक्टूबर दो हजार की बात करें तो देखिए सिक्किम झारखंड टीम के बीच ये मैच था, सिक्किम की टीम बिल्कुल कमजोर है। तो दोस्तों पिच पहले बल्लेबाजों के फेवर में नहीं था, सिक्किम का टीम अट्ठावन रन करके ऑल आउट हो गया, जिसे झारखंड की टीम ने इकसठ रन बना छह ओवर में चेस कर दिया था। तो दोस्तों आपको यहां से ये बात समझ आती है कि इस वेन्यू पे बल्लेबाजी करना इतना आसान नहीं है, अनटिल अनलेस जो अपोनेंट टीम के गेंदबाज गेंदबाजी कर रहे हैं वह इस टी ट्वेंटी मैच में सही लाइन के साथ गेंदबाजी ना करें और अपोनेंट टीम के बल्लेबाजों को रन स्कोर करने का चांस ना दे। अब दोस्तों इस वेन्यू पे अगर मैं औसतन स्कोर की बात करूं तो पिछले पांच मैच में वो 128 रहा है, अगर चेस की बात करें 138 रहा है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो क्रिकेट का स्टैंडर्ड है इस मैच में थोड़ा इंक्रीज हो सकता है, तो मैं आपको कहूंगा आप इस टी ट्वेंटी मैच में प्लस माइनस बीस लेके चलिए। मान लीजिए कोई टीम ठीक परफॉर्मेंस करती है, उन्हें एवरेज परफॉर्मेंस करती है, तो 150 का टारगेट भी सेट किया जा सकता है। और साथ ही में दोस्तों आपको बता दूं रिसेंट टाइम में लखनऊ में भी बारिश हुई है, जिसके चलते जो पिच है उसमें एक बार फिर से मॉइस्चर रहेगा और मुझे नहीं लगता कि जो भी टीम यहाँ टॉस जीतेगा पहले बल्लेबाजी करने का फैसला करेगी, क्योंकि जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले गेंदबाजी करेगा और वो चाहेगा कि पिच में जो मॉइस्चर है उसका पूरा फायदा उठाया जाए। और दोस्तों मुझे नहीं लगता कि इस टी ट्वेंटी मैच में जो गेंद है बल्ले पे इतने अच्छे से आएगा तो बल्लेबाजों को एक बार फिर दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। अगर मैं फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो वापस से आईपीएल 2023 का ही तीसरा टी ट्वेंटी मैच एक ऐसा मैच है जिसमें अगर आप लोग चाहें तो गेंदबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान या वाइस कप्तान बना सकते हैं, या फिर ऐसे खिलाड़ियों को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं जो दोस्तों गेंदबाजी के साथ अच्छी खासी बल्लेबाजी भी कर ले, क्योंकि इस वेन्यू में खेले गए पिछले पांच टी ट्वेंटी मैचेस के अंदर ध्यान से देखिए बल्लेबाजों ने आपको एक हजार पिचानवे फैंटेसी पॉइंट दिए तो गेंदबाजों ने आपको तेरह सौ पचास फैंटेसी पॉइंट दिए। तो इसलिए दोस्तों मैं आपको कह रहा था इस वेन्यू के ऊपर अगर आप लोग चाहें और जीएल के फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो गेंदबाज को कप्तान वाइस कप्तान बनाया जा सकता है। बाकी पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में तेज गेंदबाजों ने बाईस तो स्पिन गेंदबाजों ने उनतीस विकेट चटकाए हैं, तेज गेंदबाज का औसत बाईस का तो स्पिन का भी औसत बाईस का है। तो यहां से दोस्तों आपको समझ आ गया आज इस वेन्यू में जो विकेट है वो कैसा रहने वाला है। अब हम बात करेंगे भाई इस टी ट्वेंटी मैच में दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 के बारे में, और साथ ही में दोस्तों बात करेंगे कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में दोनों टीमें कैसे अपने इंपैक्ट प्लेयर को यूज कर सकती है। लेकिन सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आज आपने अपनी फैंटेसी टीम में क्विंटन डिकॉक, एनरिक नोकिया और लुंगी एनगिडी को शामिल कर रखा है तो जितना जल्दी उसके टीम से बाहर कर दीजिएगा, क्योंकि तीनों ही खिलाड़ी आज इस टी ट्वेंटी मैच में हिस्सा नहीं लेंगे, क्योंकि तीनों खिलाड़ी अपनी टीम साउथ अफ्रीका टीम के साथ नेशनल ड्यूटी पे है। अब दोस्तों बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो देखिए लखनऊ की जो टीम आज इस टी ट्वेंटी मैच में ओपन करा सकती है काइल मेयर्स के साथ, जिनका साथ देंगे कप्तान लोकेश राहुल। नंबर तीन पे निकोलस पूरन, चार पे दीपक हुड्डा, नंबर पांच पे स्टोनिस, छह पे आयुष बदोनी आपको नजर आएंगे, नंबर सात पे कृणाल पांड्या, फिर जयदेव उनादकट, रवि बिश्नोई, आवेश खान और मार्क वुड। तो इस तरह दोस्तों इन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ आज इस मैच में लखनऊ का टीम खेल सकता है। या फिर दोस्तों बात करें लखनऊ का टीम इंपैक्ट प्लेयर को कैसे यूज करेगा, तो दोस्तों देखिए जो लखनऊ का टीम है गेम के इनिशियल फेज में सिर्फ तीन फॉरेन खिलाड़ियों को खिला सकता है और फिर बाद में दोस्तों इंपैक्ट प्लेयर को यूज कर सकता है। देखिए दोस्तों अगर ये लोग आज इस टी ट्वेंटी मैच में तीन फॉरेन खिलाड़ियों को खिलाते हैं तो क्या कर सकते हैं, मान लीजिए लखनऊ का टीम पहले बल्लेबाजी कर रहा है तो निकोलस पूरन को खिलाएंगे उस केस में मार्कवुड को बाहर कर सकते हैं और ये खिला सकते हैं कृष्णप्पा गौतम को। फिर दोस्तों देखिए, जब पहले बल्लेबाजी लखनऊ की टीम ने कर ली, अब लखनऊ का टीम गेंदबाजी करेगा तो चेस के अंदर ये इंपैक्ट प्लेयर का यूज करेंगे, निकोलस पूरन को बाहर कर देंगे, मार्कवुड को अंदर लेके आ सकते हैं। अगर दोस्तों इनका टीम पहले गेंदबाजी करता है तो आज इस मैच में ये खेल सकते हैं मार्कवुड के साथ। फिर दोस्तों जब इनका टीम बल्लेबाजी करेगा चेस में तो मार्कवुड को बाहर करके निकोलस पूरन को लेके आ सकते हैं। तो मैंने आपको समझाया भाई आज किस तरह इस टी ट्वेंटी मैच में जो आपका टीम लखनऊ है वो अपने इंपैक्ट प्लेयर को यूज कर सकता है और कृष्णाप्पा गौतम को कैसे अंदर बाहर किया जा सकता है। फिर दोस्तों अगर हम बात करें दिल्ली की टीम की तो देखिए आज इस मैच में ओपन करेंगे डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ, नंबर तीन पे मार्श है, चार पे पांडे, पांच पे रोवमैन पॉवेल, नंबर छह पे सरफराज, सात पे अक्षर पटेल है, आठ पे ललित है, नौ पे कुलदीप, फिर चेतन साकरे और खलील अहमद है। अब दोस्तों इस प्लेइंग इलेवन को देखने के बाद आप क्वेश्चन करोगे कि यार भाई इनकी गेंदबाजी में कोई गहराई नजर नहीं आ रहा, उनकी गेंदबाजी काफी कमजोर लग रही है। तो भाई आज ये भी आज इस मैच में अपने इंपैक्ट प्लेयर का यूज कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, देखिए दिल्ली का टीम पहले बल्लेबाजी करे तो आज इस टी ट्वेंटी मैच में ये लोग पृथ्वी शॉ के साथ खेल सकते हैं, लेकिन जब इनकी टीम गेंदबाजी करेगी उस केस में पृथ्वी शॉ को बाहर करते हुए आज इस मैच में अपने प्लेइंग इलेवन में किसी भी एक इंडियन गेंदबाज को लेकर आ सकते हैं, जैसे कि लोग चाहें तो ईशांत शर्मा को इस मैच में खिला सकते हैं। उससे दोस्तों इनकी बैटिंग भी कवर अप हो जाएगी और साथ में टीम की बॉलिंग भी कवर अप हो जाएगी। तो दोस्तों आपको पता चल रहा है आज इस मैच में लखनऊ और दिल्ली का टीम कैसे अपने इंपैक्ट प्लेयर को यूज कर सकता है। अब हम बात करेंगे भाई इस मैच में कौन-कौन से प्लेयर परफॉर्मेंस कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं। सबसे पहले शुरुआत करने जा रहा हूं लखनऊ टीम के साथ। तो दोस्तों देखिए लखनऊ के लिए ओपन कर सकते हैं काइल मेयर्स और लोकेश राहुल। तो लोकेश राहुल ने रिसेंट टाइम में अच्छी बल्लेबाजी भी की है और दोस्तों आप लोग जानते हैं आईपीएल तो लोकेश राहुल को काफी ज्यादा पसंद है और ऑरेंज कैप हमेशा ही लोकेश राहुल के पास रही है रिसेंट टाइम के अंदर। तो हम लोकेश राहुल के साथ आज इस मैच में रिस्क कोई नहीं लेंगे, कप्तान वाइस कप्तान बनाना है नहीं बनाना इसके बारे में फैसला वीडियो में आगे जाके करेंगे। काइल मेयर्स की दोस्तों बात की जाए तो देखिए काइल मेयर्स एक ऐसा खिलाड़ी है जिसका टीम के कप्तान पे डिपेंड करता है किस तरह यूज करना है, स्पेशली गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि दोस्तों हमने काफी बार ऐसा देखा है कि हम काइल मेयर्स को अपनी फैंटेसी टीम में इसकी बल्लेबाजी के चलते ड्रॉप कर देते हैं, लेकिन उस मैच में कप्तान गेंदबाजी इसको करा देता है और उसी मैच में गेंदबाजी कराते हुए एक से दो विकेट ये निकाल ले तो हमें दिक्कत हो सकती है। तो फिलहाल टॉस के बाद देखना लखनऊ की टीम के पास कितने गेंदबाजी विकल्प है और क्या लोकेश राहुल इसको गेंदबाजी देगा, इसका हमें आइडिया लग जाएगा। अगर गेंदबाजी देगा तो दोस्तों इसे टीम में लेना है और गेंदबाजी नहीं देगा तो टीम में नहीं लेना है। कमजोरी की बात करें तो रिसेंट टाइम में देखा गया जो काइल मेयर्स है इसको दोस्तों ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज परेशान करते हैं। दिल्ली की टीम से बात की जाए तो उनकी टीम में अक्षर पटेल के रूप में ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है, तो टीम के कप्तान डेविड वार्नर पर डिपेंड करता है कि आज वो इस टी ट्वेंटी मैच में कैसे अक्षर पटेल को काइल मेयर्स के सामने यूज करे। बाकी लोकेश राहुल की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो दोस्तों देखिए अपोनेंट टीम के सब गेंदबाजों के सामने परफॉर्मेंस ठीक ठाक रही है, सिर्फ छोड़ के अक्षर पटेल के, क्योंकि अक्षर पटेल की पिछली चौंतीस बॉल में लोकेश राहुल दो बार आउट हुआ है और इवन अक्षर पटेल के सामने लोकेश राहुल ज्यादा फ्रीडम के साथ रन भी स्कोर नहीं कर पाया। तो आपको समझ आया आज इस मैच में इनकी टीम की ओपनिंग जोड़ी को कौन सा गेंदबाज परेशान कर सकता है। आपका सवाल ये रहेगा भाई ये गेंदबाज परेशान तो कर सकता है, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि ये गेंदबाज गेंदबाजी करेगा जब ये दोनों बल्लेबाज बल्लेबाजी करेंगे। तो यार आप लोग वीडियो पूरा देखिए तो सही, सारी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी। निकोलस पूरन की बात की जाए, नंबर तीन पे बल्लेबाजी करता है। अगर दोस्तों इसको रोकना है तो दिल्ली की जो टीम है उनकी टीम को जितना जल्दी उसको गेम के इनिशियल फेज में निकोलस पूरन के सामने ऑफ ब्रेक गेंदबाज को गेंदबाजी देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों मैं पिछले एक साल से देख रहा हूं कि निकोलस पूरन को ऑफ ब्रेक गेंदबाज को ज्यादा ही परेशान कर रहे हैं। इवन जब ये नीदरलैंड्स की टीम के साथ मैचेस खेले थे तो नीदरलैंड्स के ऑफ ब्रेक गेंदबाज ने भी इसको काफी परेशान किया था। तो डेविड वार्नर पे डिपेंड करता है कि आज वो चाहता है कि निकोलस पूरन अच्छी बल्लेबाजी करे या निकोलस पूरन को उसने जल्दी निपटाना है। फिर दोस्तों आपके बल्लेबाजी दीपक हुड्डा करेंगे। तो देखिए रिसेंटली आप कहेंगे यार इनकी बल्लेबाजी अच्छी नहीं रही, लेकिन दोस्तों आपके आप इनके इन आंकड़ों पे मत जाइए, क्योंकि रिसेंट टाइम में जब टीम इंडिया के लिए खेल रहा था तो दीपक हुड्डा को बल्लेबाजी नीचे मिल रही थी। अब ये चार पे बल्लेबाजी करेगा और पिछले साल जब भी लखनऊ की टीम ने दीपक हुड्डा को चार पे बल्लेबाजी दी है, दीपक हुड्डा की परफॉर्मेंस अच्छी रही थी। तो इस मैच में डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पे आप चाहें तो दीपक हुड्डा को टीम में बिल्कुल शामिल कर सकते हैं। अपोनेंट टीम के गेंदबाजों के सामने बात करें तो हमें आज इस टी मैच में निकोलस पूरन की जो बल्लेबाजी है वो ललित यादव के सामने देखनी है। बाकी गेंदबाजों के सामने उनकी बल्लेबाजी ठीक ठाक थी। अब दोस्तों नंबर पांच पे स्टोनिस और नंबर छह के पास आयुष बदोनी आएंगे। तो देखिए मार्कस स्टोनिस की बात करें, आप सब लोग जानते हैं यार वर्ल्ड क्लास बल्लेबाज है और अच्छी ठीक ठाक गेंदबाजी कर सकता है। स्टोनिस के बैटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से वीकनेस की बात करूं तो यार इससे ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज परेशान कर सकते हैं। अपोनेंट टीम में अक्षर पटेल वो गेंदबाज है। फिर से वही सवाल आएगा, डिपेंड करता है डेविड वार्नर पे कि आज इस मैच में वो अक्षर पटेल को कब कैसे यूज करे। फिर दोस्तों अगर हम आयुष बदोनी की बात करें, ये भी दोस्तों ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने परेशान रहे हैं। वापस से अक्षर पटेल वाली बात आपके सामने आएंगी। तो चलिए हम रियलिटी चेक करते हैं। तो दोस्तों देखिए स्टोनिस की बात करें अक्षर पटेल के सामने तो 14 बॉल में सात रन करने के बाद एक बार आउट हो गया, यानी दोस्तों वाकई में यहां पर दिक्कत हो सकती है किसे, मार्कस स्टोनिस को, और आयुष बदोनी के सामने अक्षर पटेल की गेंदबाजी करना बाकी है। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद यहां तक अभी आपको समझ आ गया कि आज इस मैच में दिल्ली टीम से अगर कोई स्पिन गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करता है तो वो कौन सा गेंदबाज रहेगा और क्यों वो इस मैच में अच्छी गेंदबाजी कर सकता है। बाकी दोस्तों आपका ये सवाल था भाई हम ये कैसे पता लगाएं कि गेम के कौन से फेस में कौन सा गेंदबाज गेंदबाजी करेगा, तो ये बॉलिंग चार्ट दोस्तों आपकी मदद कर देगा। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर चेतन साकरिया की बात की जाए तो टीम चाहती है कि दोस्तों इनको 16 ओवर तक ज्यादा गेंदबाजी दी जाए और 17 से 20 ओवर के बीच शायद से एक ओवर गेंदबाजी करने का मौका मिले या वो मौका भी शायद इनको ना मिले। उसके बाद खलील के बारे में बात की जाए तो अगर भाई ये गेंदबाज 100% फिट है, टीम पहले तो पावर प्ले में गेंदबाजी देगा और फिर 17 से 20 ओवर में गेंदबाजी में इनको आजमा सकता है। मिचेल मार्श का दोस्तों कह नहीं सकते इस मैच में गेंदबाजी करेगा नहीं करेगा, क्योंकि इसकी फिटनेस पे ही डिपेंड करता है। अक्षर पटेल की बात की जाए तो नॉर्मली गेम के पहले फेज में टीम अक्षर पटेल से गेंदबाजी करवाना पसंद करती है और ग्यारह ओवर के बाद अक्षर पटेल गेंदबाजी कम करते हैं। ललित यादव की बात की जाए तो पहले छह ओवर और फिर बारह से सोलह ओवर के बीच ज्यादा गेंदबाजी टीम इनसे करवा रही है, सात से ग्यारह और सत्रह से बीस के बीच कम की है।
कुलदीप यादव जो कि टीम के चाइनामैन गेंदबाज है, इन्होंने दोस्तों गेम के मिडल फ़ेज़ से अपोनेंट टीम के बल्लेबाजों के सामने गेंदबाजी आज इस टी मैच में करनी है, अगर इनको गेंदबाजी करने का मौका इस मैच में मिला। अब दोस्तों हम बात करते हैं आपकी दिल्ली की टीम की, तो देखिए डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ इस मैच में ओपन करेंगे और ये दोनों ही ऐसे बल्लेबाज हैं जो बल्ला चलाना पसंद करते हैं। और दोस्तों देखिए गेम के इनिशियल फेज में अगर दिल्ली टीम के इन दोनों ओपनिंग बल्लेबाजों ने अपोनेंट टीम के गेंदबाजों को रिस्पेक्ट नहीं दी तो आज इस टी मैच में दोनों खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस करने के चांस काफी कम हो जाते हैं। तो इस बात को दिमाग में सेट करना, क्योंकि गेम के इनिशियल फेज में तेज गेंदबाजों को इस पिच से मदद मिलनी ही मिलनी है। उसके बाद दोस्तों इनको अच्छा स्टार्ट मिल भी गया तो एक चीज का ध्यान रखना है, पृथ्वी और डेविड वार्नर को स्पिन गेंदबाजों के सामने ध्यान से खेलना है। ध्यान से खेलने का मतलब ये सीधे बल्ले से खेलना है, क्योंकि ना जाने कितनी बार हमने देखा है जो डेविड वार्नर है ये भी शिखर धवन के जैसा जैसे स्पिन गेंदबाज आएंगे तिरछे बुरछे शॉट मारना स्टार्ट करता है और उसी के केस में विकेट देता है। जैसे कि स्पिन गेंदबाज गेंदबाज से कर रहा है, बड़ी आराम से उस गेंद को सामने मार सकता है, लेग साइड में मार सकता है, लेकिन रिवर्स करने की ट्राई करेगा और सीधा पॉइंट पे कैच भी ये देता है। अपोनेंट टीम है लखनऊ, लखनऊ टीम में स्पिन गेंदबाज रवि बिश्नोई है जो वार्नर को छह बॉल में तीन बार आउट कर चुके हैं। इसके अलावा जयदेव उनादकट ने चौंतीस बॉल में एक बार इनको आउट किया। पृथ्वी की दोस्तों बात की जाए तो कृणाल पांड्या ने बारह बॉल में एक बार आउट किया है और जयदेव उनादकट ने अठारह बॉल में इनको एक बार ही आउट कर दिया। नंबर तीन पे मिचेल मार्श आ गया, नंबर चार पे मनीष पांडे आ गया। तो मनीष पांडे की दोस्तों परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी फॉर्मेट में स्पेशली आईपीएल में रिसेंट टाइम में इतना अच्छा नहीं रहा है, क्योंकि मनीष पांडे का जो स्ट्राइक रेट है वो सबसे बड़ा इशू है। और दोस्तों देखिए इंपैक्ट प्लेयर रूल के आ जाने के बाद शायद ही कोई इस मैच में मनीष पांडे के ऊपर रिस्क ले, क्योंकि सबको पता है ना जाने गेम के कौन से फेज में मनीष पांडे को सब्सटीट्यूट इस मैच में कर दिया जाए, क्योंकि मान लीजिए दिल्ली टीम को स्टार्ट अच्छा मिल गया तो सब्सटीट्यूट कर दिया जाएगा, या दिल्ली टीम को स्टार्ट अच्छा मिल गया तो रोवमैन पॉवेल है उनके पास, उनके पास और बाकी खिलाड़ियों को बैटिंग में प्रमोशन दिया जा सकता है। बाकी दोस्तों मिचेल मार्श को आउट करना है तो देखिए जो अपोनेंट टीम लखनऊ में जितना जल्दी हो उसके गेम के फेस में ऑफ ब्रेक गेंदबाज को गेंदबाजी करवाना चाहिए, क्योंकि पिछले एक साल में देखा गया कि मिचेल मार्श ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने इतनी खुल के बल्लेबाजी नहीं कर पाए जितनी बाकी गेंदबाजों के साथ की है। तो दोस्तों लखनऊ टीम के कप्तान लोकेश राहुल पे परफॉर्मेंस डिपेंड करती है मिचेल मार्श की। अगर बात करें मनीष पांडे की तो लेग स्पिन गेंदबाजों को मनीष लेग स्पिन गेंदबाजों ने मनीष पांडे को आईपीएल में बड़ा परेशान किया है। तो देखिए मनीष पांडे के सामने लेग स्पिन गेंदबाज रवि बिश्नोई सत्रह बॉल में एक बार आउट कर दिया, रन बारह दिए हैं। जयदेव उनादकट दोस्तों मनीष पांडे को तीन बार आउट कर चुके हैं। मार्कस स्टोइनिस पंद्रह बॉल में एक बार आउट कर चुके हैं। मिचेल मार्श की बात करें तो आज इस टी ट्वेंटी मैच में टॉस से पहले तो मुझे लखनऊ की टीम में कोई ऑफ ब्रेक गेंदबाज नजर नहीं आ रहा। टॉस के बाद इनकी टीम में अगर कृष्णप्पा गौतम आज इस मैच में खेल रहा है और उसको लोकेश राहुल ने गेंदबाजी करवाई तो मिचेल मार्श को इस मैच में दिक्कत है, अदरवाइज कोई दिक्कत मेरे अकॉर्डिंग आना नहीं चाहिए। रोवमैन पॉवेल की बात करें तो वेस्ट इंडीज से दोस्तों बिलोंग करते और मैंने आपको ना जाने कितनी बार बता रखा है कि ये ऐसे किस्म के बल्लेबाज है जिनको लेग स्पिन गेंदबाज परेशान करते हैं। और रोवमैन पॉवेल के दिमाग में यह बात सेट है कि लेग स्पिन गेंदबाज गेंदबाज से करने आएगा, मैं उसको डिफेंड कर ही नहीं सकता, क्योंकि मैंने उसको डिफेंड किया तो मैंने अपने विकेट को थ्रो कर देना है। तो रोवमैन पॉवेल क्या करेगा, लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने जोर से बल्ला घुमाने की कोशिश करेगा, संपर्क हो गया गेंद स्टैंड के बाहर जाएगा। और ऐसा करने से रिसेंट टाइम में यह भी देखा गया जो टीम का कप्तान है वो अपने स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी से हटा लेता है। लेकिन दोस्तों अगर एक छक्का लग जाए, दो छक्का लग जाए उसके बावजूद लगातार स्पिन गेंदबाज जो लेग स्पिन है वो अपनी ताकत के साथ गेंदबाजी करे तो हंड्रेड परसेंट इसका विकेट मिल सकता है। और रही बात आपके सरफराज खान की, तो सरफराज का भी स्पिन गेंदबाजों के सामने ऐसा कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। रियलिटी चेक की बात करें, लखनऊ की टीम में रवि बिश्नोई है जो कि रोवमैन पॉवेल को 10 बॉल में तीन रन देके एक बार ही आउट कर चुके हैं। तो दोस्तों आपको सारी कहानी समझ आ रही है कि आज इस मैच में दिल्ली की टीम से कौन से गेंदबाज अच्छा कर सकते हैं, यूपी टीम से कौन से गेंदबाज क्यों कैसे अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। और यहीं से दोस्तों आप लोग समझ लीजिए कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में भाई अगर रवि बिश्नोई अच्छी गेंदबाजी नहीं करता तो रोवमैन पॉवेल के बल्ला चलने के चांस है। तो इस तरह इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ आ रहा है कि ये बल्लेबाज चले तो ये गेंदबाजों को विकेट नहीं मिलना चाहिए, इन गेंदबाजों को विकेट मिला तो इन बल्लेबाजों को नहीं चलना चाहिए। और इस इंफॉर्मेशन का यूज करते आप लोग जीएल के अंदर अपने मल्टीपल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना निश्चित तौर पर ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग में भी अच्छी परफॉर्मेंस कर पाएंगे। बाकी दोस्तों बॉलिंग चार्ट की बात करें तो देखिए इनकी टीम के पास आवेश खान है जिनको टीम पावर प्ले में यूज कर सकते हो। उसके बाद सत्रह से बीस ओवर में मार्क वुड की बात की जाए तो उनके पास है शीयर पेस जो कि दोस्तों गेम के स्टार्ट में फिर डेथ में गेंदबाजी करते आपको नजर आएंगे। जयदेव उनादकट भी पावर प्ले में दो ओवर गेंदबाजी दे सकते हैं, फिर एक ओवर सत्रह से बीस में करा देंगे। मार्कस स्टोइनिस पावर प्ले के बाद गेंदबाजी करेंगे। कृणाल पांड्या से एक्सपेक्टेशन यही है कि ये भी पावर प्ले के बाद ही ज्यादा गेंदबाजी करें। रवि बिश्नोई भी अक्सर हमने देखा है पावर प्ले के बाद ज्यादा गेंदबाजी करते हैं, अनटिल अनलेस इनके लिए कोई अच्छा मैचअप इस मैच में तैयार ना हो जाए। तो दोस्तों आपको इंफॉर्मेशन मिली कौन सा गेंदबाज कब गेंदबाजी करेगा, कौन सा बल्लेबाज कब बल्लेबाजी करेगा, कौन सा बल्लेबाज किस गेंदबाज को टारगेट कर सकता है। अब दोस्तों हम बात करेंगे मेरे फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। उससे पहले दोस्तों मैं आप सबको एक ही बात कहना चाहूंगा कि दोस्तों एक बात अपने दिमाग में सेट कर लो कि इस वीडियो का मेरा मकसद यह है कि मैं आपको इस मैच से जुड़ी जितना भी ज्यादा हो सके और जितनी अच्छी हो सके उतनी इंफॉर्मेशन दूं। तो आपने क्या करना है, टॉस के बाद अपने इन्वेस्टमेंट और अपनी फैंटेसी रूल को देखते हुए कि आप कौन से फैंटेसी ऐप पे इस मैच में इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, उसके अकॉर्डिंग आपने अपने फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने हैं। अगर दोस्तों मैं बात करूं तो इस मैच में जो मेरी इन्वेस्टमेंट है वो रहेगी Real11 पे। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया डाउनलोड कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अब चलिए हम बात करते हैं इसी मैच की अपनी टीम के बारे में, फैंटेसी टीम के बारे में। तो भाई देखो कीपर बल्लेबाज लोकेश राहुल एकदम सेफ चॉइस है, मैंने अपनी फैंटेसी टीम में जगह दी है। अब दोस्तों Real11 पे अगर मैं खेल रहा हूं तो मेरे पास कंडीशन ये है कि मुझे अपनी फैंटेसी टीम में कम से कम तीन बल्लेबाजों को लेना है। तो मैंने अपनी फैंटेसी टीम में David Warner, Deepak Hooda, Nicholas Pooran को शामिल किया। अगर दोस्तों आप किसी ऐसी ऐप पे खेल रहे हैं जहां आप कम से कम एक बल्लेबाज को लेंगे तब भी काम चल जाएगा, तो उस केस में आप यहां से बल्लेबाजों को ड्रॉप करते हुए ऑलराउंडर खिलाड़ी या फिर गेंदबाजों को टीम में प्रेफरेंस दे सकते हैं। जैसे कि लखनऊ टीम से काइल मेयर्स का विकल्प आपके पास है, गेंदबाज में आपके पास आवेश खान की चॉइस मौजूद है। अगर बात करें ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर तो यहां से दोस्तों मैंने Marcus Stoinis, Mitchell Marsh, Axar Patel और कृणाल पांड्या को अपनी फैंटेसी टीम में जगह दी है। जहां पे दोस्तों मैंने टॉस से पहले अक्षर पटेल को अपनी फैंटेसी टीम में कैप्टन बनाया है, अब दोस्तों देखिए आज इस टी ट्वेंटी मैच के अंदर अगर मैं हेड टू हेड में इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं और मैं अक्षर पटेल को अपनी फैंटेसी टीम में कैप्टन बना दूं तो ये काफी बड़ी रिस्की चॉइस हो सकती है। या फिर अगर मैं तीन मेंबर लीग खेल रहा हूं, मैं अक्षर पटेल को फैंटेसी टीम में कप्तान बना दूं तब भी ये बड़ी रिस्की चॉइस हो सकती है। क्योंकि आज इस टी ट्वेंटी मैच में अगर मैं सेफ चॉइस की बात करूं तो हर कोई अपनी फैंटेसी टीम में लोकेश राहुल और मिचेल मार्श को कप्तान वाइस कप्तान बनाएगा। लेकिन अगर आप लोग इन दो खिलाड़ियों के अलावा तीसरे खिलाड़ी के नाम पर विचार करना चाहें तो अक्षर पटेल की वो चॉइस हो सकती है। हालांकि लोकेश राहुल ने भाई आईपीएल टी ट्वेंटी लीग के अंदर हमेशा ही जब भी बल्लेबाजी की है मोस्ट ऑफ द मैचेस में अच्छी बल्लेबाजी की है, तो ये तो बिल्कुल सेफ रहेगा आज इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन। बाकी डिफरेंट करना है तो पटेल के साथ आप जा सकते हैं। नीचे गेंदबाजी में दोस्तों फैंटेसी टीम में मार्क वुड को लिया है, फिर मैंने यहां से लखनऊ टीम के लेग स्पिन गेंदबाज बिश्नोई को उठाया है और दिल्ली टीम के तेज गेंदबाज खलील अहमद को फैंटेसी टीम में जगह दी है। और जितने भी खिलाड़ी दोस्तों गेंदबाजी डिपार्टमेंट में आपको नजर आ रहे हैं, काफी कम लोग इन गेंदबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करने वाले हैं। अगर ये खिलाड़ी इस मैच में नहीं चले तो ये मैच ऑटोमेटिक रिस्की बन जाएगा। लेकिन जिस तरह से मैंने इंफॉर्मेशन आपको वीडियो में शेयर की, उसी इंफॉर्मेशन के बेस पे मुझे लगता है कि यार आज इस मैच में गेंदबाज अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो मैंने अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कर लिया। क्योंकि दोस्तों ना जाने मैंने कितनी बार ऐसा देखा है, मान लीजिए मैंने वीडियो बनाई, मैंने आपको कहा यार ये खिलाड़ी आज इस मैच में परफॉर्मेंस कर सकता है, लेकिन मैंने उसको टॉस के बाद अपनी फैंटेसी टीम में शामिल नहीं किया और वो खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर देता तो बड़ा ही पछतावा होता है। तो दोस्तों इसलिए कह रहा हूं, आपने सोचना है कि आपको लगता है आज इस मैच में खिलाड़ी परफॉर्मेंस करेंगे, लगता है तो टीम में लीजिए, अगर आपको नहीं लगता तो फैंटेसी टीम से बाहर कर सकते हैं। वाइस कप्तान की बात करें तो टॉस से पहले मेरा वाइस कप्तान रवि बिश्नोई है। अब दोस्तों देखिए आज इसी टी ट्वेंटी मैच में अगर टॉस के बाद मैंने अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान को बदला या अपनी फैंटेसी टीम में कुछ खिलाड़ियों को इधर से उधर कर दिया तो चौंकिएगा मत, वो सारी इंफॉर्मेशन telegram channel में आपको शेयर कर दूंगा। अगर आपने telegram channel अभी तक हमारा ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं अभी तो ना तो भाई टॉस हुआ है ना ही अभी प्लेइंग इलेवन की अनाउंसमेंट हुई है, तो टॉस और प्लेइंग इलेवन को देखते हुए हम अपनी फैंटेसी टीम में चेंजेस कर सकते हैं। ये सुविधा अपने पास अवेलेबल है, तो क्यों ना इस चीज का पूरा फायदा उठाया जाए। इसलिए अगर आप लोग टॉस के बाद मेरी फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन जानना चाहते हैं तो telegram channel को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और साथ ही में जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि दोस्तों आज के दिन में आप लोग जानते हैं अपने दो टी ट्वेंटी मैचेस थे और मैंने दोनों टी ट्वेंटी मैचेस पे काफी काम किया, यानी मेहनत काफी ज्यादा हुई है। अगर आपका प्यार सपोर्ट मिलेगा तो इसी तरह मैं भी शानदार काम करते रहूंगा। और अगर आप लोग रोजाना इसी तरह के वीडियोस देख के अपने शानदार फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना पैसा विन करना चाहते हैं तो भाई यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। अभी तक सब्सक्राइब क्यों नहीं किया ये थोड़ी सी मेरी समझ से परे बात है, तो यूट्यूब चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब दोस्तों आपके साथ एक बार फिर मुलाकात होगी टॉस के बाद telegram channel में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, ध्यान से इस वीडियो को पूरा देख ले और दोस्तों टॉस के बाद telegram channel में जरूर मिलना है।